Hello friends, welcome back to the study for civil service channel bureaucracy. तो हम लोग अपने क्वेश्चन और आंसर सीरीज को आगे बढ़ाते हैं। तो एक सज्जन ने कहा था कि हिंदी वाले पोर्शन को भी कवर करिएगा, हिंदी वाले, तो हिंदी में पढ़ते हैं। शुंग शासक के बारे में ये एक कालक्रम दिया हुआ है और पता लगाना है कि आपको सबसे पहले कौन बना था, फिर कौन और फिर कौन सा। ठीक है, आपको याद होगा कि मौर्य एम्पायर के डिक्लाइन के बाद बृहद्रथ की हत्या कर दी गई थी, आपको याद होगा। ठीक है, तो लास्ट रूलर था मौर्य एम्पायर का। उसके बाद शुंग वंश की स्थापना हुई थी, याद होगा आपको। और स्थापना किसने करी थी? पुष्यमित्र शुंग ने। ठीक है, तो ये बाद के रूलर्स हैं शुंग डायनेस्टी के। तो पहला तो इसमें अग्निमित्र, दूसरा है वासुमित्र होगा, ये सुमित्र नहीं, ये होना चाहिए वासुमित्र। ठीक है, ये क्या होना चाहिए? वासुमित्र। ठीक है, इस तरीके से ये हो गया वासुमित्र और ये देवभूति। तो ये सीक्वेंस बिल्कुल ठीक दिया है, ये इसका आंसर है वन टू थ्री। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पुष्यमित्र शुंग के बारे में भी आप समझिएगा, उसके बारे में किस अभिलेख से जानकारी मिलती है। तो मैं आपको बता दूं, अयोध्या अभिलेख का संबंध किससे है? पुष्यमित्र शुंग से है। प्लीज़ इस फैक्ट को भी याद रखना। ये पोस्ट मौर्यन पीरियड वाले, पोस्ट मौर्यन पीरियड वाला जो कालखंड है हमारा इतिहास का, जो चलता है 185 बीसी से लेकर ऑलमोस्ट 300 एडी तक, है ना। तो ये जो पीरियड है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम देखेंगे ट्रेड फ्लो काफ़ी ज़्यादा हुआ और इसी दौरान हम देखेंगे कि भारत के दूसरे हिस्सों में विदेशी लोग भी शासन कर रहे हैं। भारत के उत्तर उत्तर पश्चिम वाले क्षेत्र में, जिसमें सबसे बड़ा एम्पायर किसका था? कुषाणों का था। तो उसको भी आप ज़रूर देखिएगा। ठीक है, तो ये सिर्फ एक क्वेश्चन नहीं है, जबकि किसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये? पोस्ट मौर्यन वाले पीरियड को। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, रिवीजन करते समय इस चीज़ का ध्यान देंगे आप लोग। ठीक है, हिस्ट्री में बढ़ जाते हैं दूसरे क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है मेडिवल इंडिया का मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में आपको विचार करना है। एक नए कृषि विभाग की स्थापना की गई थी जिसका नाम था दीवान अमीर कोही। ये बात बिल्कुल ठीक है। उनके शासनकाल के दौरान बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई थी, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। ये बात हो रही है तेरह सौ छत्तीस और तेरह सौ सैंतालीस की। ठीक, मेरठ के अशोक स्तंभ और टोपरा को दिल्ली स्थानांतरित कर दिया था, ये स्टेटमेंट गलत है। ये काम किया था फिरोज तुगलक ने। तो इसका मतलब हुआ कि C is the right answer, जो कि इसके द्वारा काम किया गया नहीं था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे इस बात का।
अगला क्वेश्चन है आ, कई सारे हमारे पास मत हैं, ठीक है, अद्वैतवाद, द्वैतवाद, द्वैताद्वैत, विशिष्ट द्वैतवाद, तो उसके जो प्रतिपादक हैं उनके नाम दिए गए हैं, तो मिलाना है आपको कि इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है। रामानुजाचार्य का क्या था? विशिष्ट द्वैत था, बिल्कुल सही बात है। माधवाचार्य का द्वैतवाद था, ये भी बिल्कुल ठीक है। निम्बकाचार्य का क्या था? द्वैताद्वैत, ये भी सही है। रघुनंदन का नाम हमको नहीं पता चलता, जो ये शुद्धाद्वैत है ये वल्लभाचार्य का है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। एक और है, जैसे कि अद्वैतवाद का नाम सुना होगा, जिसके प्रतिपादक कौन है? शंकराचार्य, आदि गुरु शंकराचार्य। तो इस हिसाब से ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बहमनी साम्राज्य में अमीर जुमला कौन था? वित्त विभाग के प्रमुख, जेल प्रमुख, पुलिस विभाग के प्रमुख, विदेशी विभाग के प्रमुख। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रीजनल किंगडम से क्वेश्चन पूछा गया है। दिल्ली सल्तनत के दौरान बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई थी तेरह सौ सैंतालीस में, और उसी दौरान विजयनगर साम्राज्य की भी स्थापना हुई थी दक्षिण भारत में। तो ये दोनों किंगडम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इतिहास के पन्नों में अच्छी खासी जगह दी गई है दोनों साम्राज्यों को, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोनों ही। फिलहाल इसका आंसर क्या है? वित्त विभाग के प्रमुख, ठीक है। तो याद रखेंगे अमीर जुमला का संबंध किस चीज़ से है? वित्त विभाग से है। सिक्सटी फोर का ए। सिक्सटी फाइव, निम्नलिखित में से किस अंग्रेज को अकबर ने हीरो की जांच के लिए नियुक्त किया था? डायमंड्स की जांच के लिए। तो इसका आंसर आता है विलियम लीड्स। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इतना आसान फैक्ट नहीं है ये, याद रखना, ठीक है। तो ये तो तुक्का मार के ही सही हो सकता है अगर किसी ने पढ़ाई नहीं करी है तो, ठीक है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ये है आपका एनवायरमेंटल इश्यूज से है, environmentalscience से है क्वेश्चन। कौन सा प्राथमिक प्रदूषक नहीं है, यानी कि प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स कौन सा नहीं है? Carbon monoxide, car nitrogen oxide, fly ash या ओजोन। हम्म, तो इसका आंसर बनता है आपका A, one and two is the primary pollutants, बाकी क्या है? सेकेंडरी है, थ्री और फोर, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए एस टी जी का मतलब होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। जिस तरीके से पृथ्वी के वायुमंडल या कह सकते हैं कि जो हमारा जो एटमॉस्फेयर है उसको जिस तरीके से हमारे क्रियाकलापों ने नुकसान पहुंचाया है और उस तरीके से हमको कुछ ऐसे उपाय खोजने होंगे जिससे कि हम पृथ्वी को बचा सके। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी वही प्रयासों में से एक है, ठीक है। तो जो भी गोल्स इसमें निर्धारित किए गए हैं उसकी कुछ थीम होती है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सिक्स की थीम क्या है? स्वच्छ जल और स्वच्छता, ये बात बिल्कुल ठीक है। अलग अलग ईयर्स में किया गया है, ये इंपॉर्टेंट है, हो सके तो याद रखिएगा।
एस डी जी सेवन सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा, ये बात बिल्कुल ठीक है। एस डी जी थर्टीन भूमि पर जीवन, ये सही नहीं है, इसका संबंध किस चीज़ से है? क्लाइमेट चेंज से है। तो ये इसका आंसर हो गया सी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मेरा सजेशन है कि आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट के डेवलपमेंट गोल के बारे में ज़रूर पढ़ के जाएंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, इसको मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों पढ़ूंगा, पहले हिंदी पढ़ते हैं। यूट्रोफिकेशन यानी कि सुपोषण जल निकायों में घुलित ऑक्सीजन को बढ़ाता है। पोषक तत्वों से भरपूर जल निकायों के कारण शैवाल और फाइटोप्लैंक्टन की अधिक अत्यधिक वृद्धि होती है। सेकंड तो बिल्कुल सही है, एक बार इंग्लिश में ही पढ़ेंगे इसको। Eutrophication increases dissolved oxygen in water bodies. Nutrients rich water bodies led to excessive growth of algae and phytoplankton. ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, पहला स्टेटमेंट गलत है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, कथन एक गलत है, कारण क्या है? सही है। यूट्रोफिकेशन के संबंध में यूपी पीसीएस में पहले भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, मतलब ये एक ऐसा सेक्शन है जहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ इसको भी एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। रिवाइज नहीं कर पा रहे हैं तो एटलीस्ट कम से कम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखिएगा और पता लगाएगा कि environmentalscience से कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, एलोजेनिक सक्सेशन कहते हैं इसको इंग्लिश में। एलोजेनिक सक्सेशन यानी कि अनुक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह जैविक और अजैविक दोनों कारकों से संचालित होता है, संचालित होता है। जैविक का मतलब होता है बायोटिक और इसका मतलब होता है एबायोटिक, लेकिन कारण जो है गलत है, ये होता है सिर्फ एबायोटिक से, ना कि बायोटिक से। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया? गलत। ये अधिकतर प्राथमिक अनुक्रम से संबंधित है, इसका मतलब होता है इंग्लिश में it is mostly related to primary succession, that is correct. तो इसका आंसर क्या होगा? ओनली टू। इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ ध्यान दीजिएगा। सिक्सटी नाइन का, सिक्सटी नाइन का ओनली टू है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन है, ज़रूर देखिएगा इसको, रिपीट होने की प्रवृत्ति रही है ऐसे क्वेश्चंस में। तो बायोडाइवर्सिटी एक्ट आपका है टू थाउजेंड टू का, पर्यावरण संरक्षण यानी कि एनवायरमेंटल कंजर्वेशन ये है नाइनटीन एटी सिक्स का, वन्य जीव संरक्षण ये है नाइनटीन सेवेंटी टू का, वन संरक्षण यानी कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट ये है आपका नाइनटीन एटी का। तो इस हिसाब से आंसर क्या बन जाएगा इसका, क्रम में लगाना है तो सबसे पहले लगेगा आपका नाइनटीन सेवेंटी टू यानी कि थ्री, इसके बाद आएगा फोर, फिर आएगा टू, फिर आएगा वन, यानी कि A is the right answer. मैं साथ में ये भी लिखूंगा कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, प्लीज़ इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक। सेवेंटी का ए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट सभी क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसी को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता।
भारत के किस राज्य में पवन ऊर्जा की सबसे बड़ी स्थापित क्षमता है? ये है, देखिए विंड एनर्जी भी एक क्या है, एक अक्षय ऊर्जा का उदाहरण है और वो एक अल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी स्थापित हो रहा है पिछले कुछ सालों में। तो ये एक अल्टरनेट सोर्स अगर हम स्थापित कर लेते हैं तो हमारी जो निर्भरता है इसमें, जो पारंपरिक ईंधन है, जो पारंपरिक सोर्स ऑफ एनर्जी है, उस पर कम हो जाएगी। आंसर इसका क्या है? तमिलनाडु, ठीक है। वैसे ये चारों राज्य किसमें, किस चीज़ में आगे हैं? विंड एनर्जी में, ठीक है। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि अरेंज द फॉलोइंग स्टेट, निम्नलिखित राज्यों को पवन ऊर्जा के उत्पादन के संदर्भ में घटते या बढ़ते क्रम में लगाने को क्वेश्चंस आए हैं, तो इस पर भी आप ध्यान देंगे। क्वेश्चन नंबर 72, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन भी है और environmentalscience को मिक्स करके दिया गया है, जैसे कि मैं अक्सर बताता हूँ। डॉब्सन यूनिट को यूज़ किया जाता है किसमें? ओजोन लेयर की थिकनेस को मेज़र करने के लिए, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। कार्बन क्रेडिट का मतलब है 1 मैट्रिक टन कार्बन डाइऑक्साइड, ये बात बिल्कुल ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी। फिर भी मैं चाहूँगा कि इन सब चीज़ों को आप अपने स्तर से भी देखें, ठीक है, क्योंकि जब आप किताब में सब खोजेंगे तो उसके आसपास की जो चीज़ें होंगी कम से कम वो भी देखने का मौका मिल जाएगा, और इससे क्या होगा कि आपका जो वैरायटी है वो थोड़ी बढ़ जाएगी, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन, ये देखिए, जल संरक्षण तकनीक बताई गई है, भारत के अलग-अलग हिस्सों में इस्तेमाल किया जाता है, अलग-अलग नाम है इनके। उत्तराखंड की बात हम करें, वहाँ भी एक अलग नाम है वाटर कंजर्वेशन का। फिलहाल पेमघरा का जो संबंध है वो उड़ीसा से है, तो इससे एक ऑप्शन से ही आपसे आंसर बन जा रहे हैं। इसका आंसर है डी, पेमघरा उड़ीसा, खत्री है आपका हिमाचल प्रदेश से, मदकस है कर्नाटक से, आप अपातानी है अरुणाचल प्रदेश से। आसान सवाल नहीं है, ठीक है, कम से कम इसको तो याद रख ही लीजिएगा। उत्तराखंड में भी इस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है वाटर कंजर्वेशन को, जिसको कहा जाता है चाल खाल। क्या कहा जाता है? चाल खाल। प्लीज़ इसको भी याद रखिएगा। हाँ, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, चाल खाल का संबंध किस चीज़ से है, ठीक है, याद रखेंगे। चाल खाल का संबंध किस चीज़ से है? वाटर कंजर्वेशन से ही है, ठीक है। और इसका संबंध किस चीज़ से है, किस राज्य से है? उत्तराखंड से है, ठीक। तो इनके अलावा ये भी आप टर्म याद रखेंगे, चाल खाल। ओके, अगला क्वेश्चन 74, ये देखिए, ये भी प्रयास है किस चीज़ का? अर्थ को बचाने का। समय समय पर कई सारे प्रोटोकॉल्स, कई सारी कन्वेंशंस हुए हैं अलग-अलग शहरों में, जिस शहर में होते हैं उसी शहर पे उसका नाम पड़ जाता है। जैसे कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत, आइची लक्ष्य, आइची नाम का भी एक शहर है, आप मुझे बताएंगे कहाँ पर है, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन से है, स्टॉकहोम अनवरत जैविक प्रदूषण, क्योटो प्रोटोकॉल ग्रीन हाउस से, ठीक है। तो ये सभी सही है, ये सारे मैच बिल्कुल सही हैं। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध ग्लोबल वार्मिंग से है, जो किसकी वजह से बढ़ती है? ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी। अगला, ऑरोरा और उपग्रह किस वायुमंडलीय परत में होते हैं? उपग्रह एक मिनट इंग्लिश में पढ़ लेते हैं इसको। In which atmospheric layer does aurora and satellite occurs? Aurora एक तो होती है, देखिए लाइटनिंग होती है जो हमको हाईली हायर लैटिट्यूड में दिखाई पड़ती है जब चार्ज पार्टिकल्स अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करते हैं तो। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होने वाली इस घटना को कहा जाता है ऑरोरा बोरियोलिस और दक्षिण में होने वाले को कहते हैं ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस। तो फिलहाल समताप मंडल यानी कि स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर, बाह्यमंडल। आंसर इसका होना चाहिए वैसे आयनोस्फेयर, लेकिन इसका आंसर मैं फ़िलहाल नहीं दूंगा। आप ज़रा खोज के इसको ज़रा पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन किस बारे में पूछा जा रहा है। तो ऑरोरा उपग्रह से मेरा मतलब संबंध नहीं आ रहा इसमें, ठीक है। सेवेंटी सिक्स देख लेते हैं, इसका एल्बिडो सबसे अधिक होता है, वेरी इंपॉर्टेंट। एल्बिडो क्या चीज़ होती है? एल्बिडो होता है सरफेस की उस क्षमता की बात हो रही है कि जो इनकमिंग सोलर रेज हैं वो, वो कितना ज़्यादा परावर्तित होती हैं, यानी कि कितना ज़्यादा वो रिफ्लेक्ट बैक होती हैं। तो जितना अधिक होगी उतना ही ज़्यादा उसका एल्बिडो माना जाएगा। किसका सबसे अधिक होता है? लाइट कलर सरफेस। <clears throat> और लाइट कलर में सबसे अधिक लाइट कौन है? वाइट है। और इसमें वाइट कलर किसमें किसका हो सकता है? ताज़ा बर्फ़ का। तो इसका एल्बिडो इसमें सबसे अधिक होगा। अगर सबसे कम पूछते तब किसका, तब इसका आंसर क्या हो सकता था? डी, यानी कि हरा रंग, जिसका एल्बिडो क्या है? कम है। रिफ्लेक्ट बैक कम करेगा, एब्जॉर्ब ज़्यादा करेगा और गर्मी वहाँ पर ज़्यादा रहेगी, ठीक। तो एल्बिडो भी एक इंपॉर्टेंट फिनोमिना है ज्योग्राफी से रिलेटेड, प्लीज़ ज़रा ध्यान दीजिएगा इस चीज़ का। इसमें मैं आपको बता दूं, रुके हुए पानी का एल्बिडो अलग होता है, बहते हुए पानी का एल्बिडो अलग होता है, डेजर्ट्स का अलग होता है, ठीक है। तो अगर मौका मिलता है इस टॉपिक को पढ़ने का तो एक नज़र इस पर मारिएगा, ठीक। अच्छा सवाल, अच्छा फैक्ट, एल्बिडो। हाल ही में शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? काफ़ी चर्चा में था, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर है इंडिया, वेरी इंपॉर्टेंट। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में पाले और सूखे के प्रति प्रतिरोध सुनिश्चित करता है? कैल्शियम, नाइट्रोजन, मैग्नीशियम या पोटेशियम। मेरे ख्याल से इसका आंसर क्या होना चाहिए? पोटेशियम, 78 का डी। अगर आपको इसमें डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजेंगे 78 का आंसर क्या पोटेशियम सही है या नहीं, ठीक। कौन सा पौधों में मैक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं है? सल्फर, मैग्नीशियम, क्लोरीन या phosphorus. Chlorine is not a macronutrients in plants. इसका आंसर क्या होगा? सी। दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? यानी कि ड्रिंकिंग वाटर। इसका आंसर है अमेठी में सबसे बड़ा क्या लगाया गया है? Plant. Right answer is Amethi, जो कि यूपी में है।
निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? शिव थापा निशानेबाजी, प्रियांशु राजावत, रजावत होगा, होना चाहिए, राजवत होना चाहिए बैडमिंटन, योगेश सिंह का संबंध बॉक्सिंग या सुमित नागल का शतरंज से। हम्म, अच्छा सवाल है। योगेश सिंह का संबंध किससे? निशानेबाजी से है, ना कि बॉक्सिंग से, ठीक है। शिवा थापा का है किससे? बॉक्सिंग से। थापा यानी कि बिल्कुल ठोक देता है, तो इस तरीके से याद रख सकते हैं, ठीक है। ओके, हाल ही में किस नृत्य शैली को मानवता की अमूर्त संस्कृत विरासत की यूनेस्को की धरोहर सूची में शामिल किया गया है? देखिए, यूनेस्को की धरोहर सूची में भारत के कई सारे प्लेसेस हैं, उसमें नेचुरल भी हैं और मैनमेड भी हैं। तो इसका आंसर आपका है गरबा, गुजरात, काफ़ी चर्चा में था, याद रखेंगे। क्वेश्चन ये आने की संभावना है। अब बात करते हैं पॉलिटी की। ये है central vigilance vigilance commission. Vigilance यानी कि सतर्कता आयोग। सतर्कता आयोग के बारे में आपको विचार करना है। इसकी स्थापना संथानम समिति द्वारा की गई सिफारिशों पर की गई थी, ठीक है भाई। यह एक संवैधानिक संस्था है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त पाँच वर्ष की अवधि के लिए या पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक पद पर बने रहता है। जी नहीं, ये होना चाहिए चार, और ये एक संवैधानिक संस्था नहीं है। संवैधानिक संस्था वो होती है जिसका उल्लेख किसी आर्टिकल में हो। तो दो और तीन दोनों गलत हैं। इसका आंसर क्या होना चाहिए? केवल एक। इसकी स्थापना संथानम समिति द्वारा की गई थी। Very important. Uttar Pradesh में लोकायुक्त यानी कि ऑम्बुड्समैन का कार्यकाल पूछा गया है। काफ़ी अच्छा सवाल है, काफ़ी ट्रिकी है। अक्सर लोग पाँच या तीन साल में फंस जाएंगे। आंसर इसका क्या है? आठ साल। Very important fact. Uttar Pradesh में लोकायुक्त का कार्यकाल कितना रखा गया है? आठ साल का। लोकायुक्त क्या करता है? एक प्रकार का वॉच डॉग है, ठीक है। सब देखेगा सब कुछ ट्रांसपेरेंटली चल रहा है या नहीं, और सरकार को उसकी जानकारी देगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची के तहत मान्यता प्राप्त नहीं है? देखिए, जो हमारी आठवीं अनुसूची है उसमें बाईस भाषाओं का उल्लेख है। उसमें नेपाली का है, संथाली का है, डोगरी का है, भोजपुरी का नहीं है, ठीक है। बाईस भाषाएं हैं। हो सके तो एक रीडिंग मान लीजिएगा आठ, शेड्यूल आठ के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन नहीं आया तो इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ सकता है कि इन भाषाओं को किस साल में जोड़ा गया, ये आ सकता है। शुरुआत में जब संविधान लागू हुआ था तब कितनी भाषाएं थीं, आज कितनी हैं? बाईस हैं, ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्य के नाम दिए गए हैं और बताए, बताना है आपको कि कौन सा राज्य कब बना, ठीक है। गुजरात को निकाला गया था महाराष्ट्र वाले पार्ट से, तो इसका निर्माण हो जाता है उन्नीस सौ साठ में, यानी कि बी का हो गया थ्री। ओके, नागालैंड बनता है आपका तो इसका आंसर हो रहा है आपका ए। नागालैंड बनता है 1963 में, त्रिपुरा बनता है उन्नीस सौ बहत्तर में, मिजोरम बनता है उन्नीस सौ सत्तासी में, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट रीजन वाले जो स्टेट्स हैं वो अपने आप में हमेशा इंपॉर्टेंट माने जाते हैं Examination के लिए। उनका एक खास आर्टिकल भी है, आर्टिकल 371, ठीक है, उससे संबंधित चीज़ें भी आप देखेंगे। 370 कश्मीर से था और 371 नागालैंड और इन राज्यों से है, गुजरात को छोड़कर। लेकिन कुछ गुजरात और महाराष्ट्र का कुछ पार्ट जैसे कि विदर्भ वाला है वो भी 371 आर्टिकल के अंतर्गत आता है। तो हो सके तो एक नज़र मान लीजिएगा कि 371 आर्टिकल क्या कहता है, ठीक है। 87, भारत में से किस संवैधानिक संशोधन के तहत सिक्किम भारत का अभिन्न अंग बनाया गया था? कई बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, लेकिन इंपॉर्टेंट है, अगली बार भी आ सकता है। आर्टि-, आंसर इसका है छत्तीसवां संविधान संशोधन 1975, ठीक, 87 का सी। निम्नलिखित में से कौन समवर्ती सूची में शामिल है? समवर्ती सूची आप जानते ही होंगे, तीन प्रकार की सूचियां हैं हमारे पास, यूनियन लिस्ट यानी कि केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। केंद्र सूची में वे विषय शामिल होते हैं जिसमें केंद्र सरकार क्या करती है, कानून बनाती है। राज्य सूची में राज्य सरकार बनाती है, समवर्ती सूची में दोनों बनाते हैं। तो इसका आंसर क्या है? दिवालिया और शोधन क्षमता, ठीक है। क्या है इसका आंसर? बैंक्रप्सी एंड इंसॉल्वेंसी, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक जोड़ा सही सुमेलित है, सही सुमेलित नहीं है? पुंछी आयोग का संबंध सेंट्रल स्टेट रिलेशन से था, बिल्कुल था। जॉन मथाई का संबंध प्राकरण समिति से था, बिल्कुल था। कृष्णन मेनन समिति का संबंध सार्वजनिक उपक्रम समिति से था, बिल्कुल था। एन एन वोहरा का संबंध वेतन आयोग से था, जी नहीं। इनका संबंध था राजनीति में जो कह सकते हैं जो क्रिमिनलाइजेशन बढ़ा है उसकी जांच के लिए था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, ठीक है, 89 का डी। भारत के संविधान की दूसरी अनुसूची में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? देखिए अनुसूचियां एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा, 100% क्वेश्चन एक आने की संभावना वहां से रहती है। तो कितनी अनुसूचियां हैं? बारह, बारह की बारह पढ़िए, ग्यारहवीं और बारहवीं खास तौर पे, ठीक है। सारी इंपॉर्टेंट है, आधे घंटे में आप सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं। आंसर इसका क्या है? प्रधानमंत्री। बाकी इसमें सभी का उल्लेख है। 90 का आंसर क्या है? ए। पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि हम किस बारे में बात कर रहे हैं, ठीक। केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण के सदस्य न्यायिक और प्रशासनिक दोनों निकायों से लिए जाते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। चलो इसको, इसको एक बार इंग्लिश में ही पढ़ लेते हैं। The members of the central administrative tribunals are drawn from both judicial and administrative bodies. ये बात बिल्कुल सही है। It is guided by the principle of natural justice. यह एक प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत द्वारा निर्देशित होता है। ये बात भी बिल्कुल सही लग रही है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? सी, एक और दो दोनों। अच्छा क्वेश्चन है। चलिए आगे देखते हैं। ये देखिए, ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन लगा मेरे को, 92। इसमें राज्यसभा की सीटें पूछी गई हैं और हाल ही में हम देख रहे हैं कि कुछ राज्यों में राज्यसभा को लेकर चुनाव भी चल रहे हैं।
बहुत चर्चा में है मामला, क्रॉस वोटिंग हुई है कई जगह, ठीक है, तो हो सकता है यहाँ से कोई क्वेश्चन आ ही जाए। तो इन राज्यों में बिहार, पंजाब, गुजरात और महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो महाराष्ट्र इनमें सबसे बड़ा राज्य है और इसकी संख्या है 19। तो डी का हो गया वन, सी का हो गया थ्री, बी का हो गया फोर, यानी कि पंजाब का, और बिहार में कितनी सीटें हैं? सोलह। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने की संभावना है, प्लीज़ ज़रा ध्यान दीजिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया है, आ सकता है। ये भी आ सकता है कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किस प्रकार से होता है, ठीक है, ध्यान देंगे इस बात का, वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। क्वेश्चन नंबर 93, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद उनतालीस, equal work for equal, equal wage for equal work वाला करके समझ सकते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। 44 आर्टिकल काफ़ी चर्चा में था उत्तराखंड की वजह से, क्योंकि उत्तराखंड पहला राज्य बन गया है आज़ादी के बाद यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने वाला, ठीक बात है। थर्टी नाइन ए, गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता, ये बात बिल्कुल ठीक है। अनुच्छेद 51, न्यायिक पालिका और कार्यपालिका से अलग करना, यानी कि separation of the judiciary with executive. Answer इसका गलत है, इसका आंसर होना चाहिए आर्टिकल 50। 51 में किस बात में, किस बारे में चर्चा की गई है? इंटरनेशनल पीस, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय भाईचारे और शांति की बात करी गई है, तो इसका क्या हो गया? डी। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग एटी नाइन्थ संशोधन, ये बात बिल्कुल ठीक है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग एक सौ एकवां संशोधन अधिनियम, हो सके तो पिछले 10 जो संशोधन हुए हैं वो जरूर देख लीजिएगा, 98 के बाद वाले कब हुए हैं, किस चीज़ के लिए हुए हैं, इस चीज़ को ज़रूर देख लीजिएगा। आंसर इसका ओनली वन है, क्योंकि इस, ये है आर्टिकल, ये है संशोधन है 102 ना कि 101, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ओनली वन। संविधान के विशेष बहुमत द्वारा निम्नलिखित में से किसमें संशोधन किया जा सकता है, यानी कि स्पेशल मेजॉरिटी के रिजोल्यूशन के द्वारा क्या-क्या में चेंज लाया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है। मौलिक अधिकार के लिए हमको स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए, डीपीएसपी के लिए भी स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए, अनुसूची 5 के लिए स्पेशल मेजॉरिटी नहीं चाहिए, निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन के लिए भी स्पेशल मेजॉरिटी नहीं चाहिए। ये सारे काम सिंपल मेजॉरिटी से हो जाते हैं, यानी कि वन थर्ड से हो जाते हैं। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? वन एंड टू ओनली। अच्छा सवाल है, सिंपल मेजॉरिटी, स्पेशल मेजॉरिटी और राज्य को किस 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 चीज़ में शामिल किया जाता है संशोधन करने के लिए, जैसे कि जीएसटी वाला है, तो एक रीडिंग हो सके तो उस वाले पार्ट की भी मान लीजिएगा प्लीज़। 95 का ए, समवर्ती सूची का विचार कहाँ से लिया गया है? उधार लिया गया है, ये प्रेरणा ली गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट, अक्सर याद रहता है ये, तो मुझे ऐसा लगता है ये क्वेश्चन आप लोग सही कर लेंगे। 96 का बी, प्रोटेम स्पीकर निम्नलिखित में से किसे शपथ दिलाता है भाई? नवनिर्वाचित लोकसभा सदस्यों को, लोकसभा के नवनिर्वाचित अध्यक्ष को, ए और बी दोनों को, ना तो ए को और ना ही बी को। इसका आंसर है ए। प्रोटेम स्पीकर बनाया जाता है ऐसे व्यक्ति को जो काफ़ी सीनियर होता है, ठीक है, और वो शपथ दिलाने के बाद उसका कार्यक्रम हो जाता है समाप्त। और यही प्रणाली कहाँ पर चलती है? विधानसभाओं में चलती है। तो प्रोटेम स्पीकर लोकसभा में भी होते हैं और विधानसभाओं में भी, इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा पहले केंद्र शासित प्रदेश नहीं था? हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, सिक्किम। सिक्किम के बारे में अभी हमने क्वेश्चन किया और आपको पता होगा कि यहाँ पर चोग्याल नाम का क्या थी, चोग्याल नाम की क्या थी, एक डायनेस्टी थी, तो ये प्रिंसली स्टेट नहीं था। सिक्किम है इसका आंसर डी। और सिक्किम को राज्य कब बनाया गया था? छत्तीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, ये अभी हमने देखा। क्वेश्चन नंबर 99, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद निवास के आधार पर कुछ पदों के आरक्षण का प्रावधान करता है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन। आंसर इसका है 16(3, लेकिन मैं चाहूँगा 16 आर्टिकल में जो जो भी क्लॉजेस दिए गए हैं वो आप लोग पढ़ें और पता लगाएं कि 15वें आर्टिकल में और 16वें आर्टिकल में जो आरक्षण दिया जाता है उसमें फ़र्क क्या है और उनके क्लॉजेस के साथ। तो प्लीज़ मेरे कहने पर ही सही आर्टिकल 15 और 16 के सभी क्लॉजेस एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। अब हम ले लेते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। सिद्ध कदाचार या अक्षमता के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा किसी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है। ओके, वेरी करेक्ट। उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों का वेतन और पेंशन संबंधी राज्यों की समेकित निधि पर लगाया जाता है, यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट, ठीक है। तो दो में थोड़ा सा मेरे को डाउट लग रहा है इस वर्ड में, पेंशन। वेतन तो मिलता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से, लेकिन जो पेंशन मिलती है वो मिलती है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से। वेरी काफ़ी महीन क्वेश्चन है ये। तो इसका आंसर क्या होगा? मात्र एक, अर्थात ओनली वन। तो ये रहे 40 क्वेश्चन। प्लीज़ इसको देखिएगा, रुक रुक के देखिएगा और इससे संबंधित जो भी आपको लगता है कि पढ़ लेना चाहिए उस चीज़ को भी पढ़ लीजिएगा। 50, यहाँ पर जो 40 क्वेश्चन है, 40 क्वेश्चन ना होकर इसको आप आ, कम से कम 400 क्वेश्चन मानिए। क्यों? क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि यही आ जाए। अगर इससे रिलेटेड आप कुछ चीज़ें पढ़ते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपकी बाकी चीज़ों को भी वो कवर करेगा, ठीक है। तो एक तो हमने सेशन रखा ये वाला, अगले सेशन में हम लोग कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस कर लेंगे रैंडमली कहीं से भी, हिस्ट्री का हो सकता है, जैसे कि मैंने अभी आपको टाइमलाइन बताई थी वैदिक पीरियड तक की, उसके बाद हम थोड़ा डिस्कस कर लेंगे 15-20 मिनट का। और उस लेक्चर को सुनने के बाद अगर आप रिवीजन करते हैं अपने स्तर से तो यकीन मानिए काफ़ी सहायता मिलती है उस चीज़ से। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, और तब तक पढ़ते रहिए क्योंकि अब ज़्यादा दिन रह नहीं गए हैं। Thank you.